Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Muniya Basfor 111। Friends, कैसे हैं आप सब? <coughs> I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, <laughs> मेरी तबीयत ठीक नहीं है, ना अच्छे से बोल पा रही हूँ, ना खाना खाने का मन कर रहा है, ना कुछ भी। तबीयत एकदम बेकार सा लग रहा है। और सुबह से जस्ट चाय, एक कप चाय ही पी के हूँ। सो फ्रेंड्स, अभी मैं आ, शाम के लिए, शाम के बज रहे पाँच और अभी मैं नाश्ता बनाने जा रही हूँ। एक असमीज़ रेसिपी है जो मैंने अपनी दीदी से सीखी है। आ, मेरी एक बड़ी दी है, मेरे बड़े पापा की बेटी उषा नाम है उनका, उनकी शादी हो चुकी है, बोंगाई गांव में उनकी शादी हुई है। तो उनसे हम लोगों ने सीखा है। बचपन में बहुत खाया करते थे, वही बनाती थी, उन्हीं के हाथ से खाया करते थे, बहुत अच्छा लगता था। तो मैंने उनसे कॉल पे पूछा था हम, तो उन्होंने हमें रेसिपी बताई थी और उसी रेसिपी को फॉलो करते हुए मैंने बनाऊंगी आज बन्नी चावल का मीठा भात। तो Assam के जो लोग होंगे वो समझ गए होंगे, मीठा भात वो चावल ही अलग होता है, वो स्टिकी चावल होता है जो बहुत ही हेल्दी होता है। मैं अभी किचन में जाऊंगी तो आपको दिखाऊंगी। अभी मैं एक ऑफिशियल काम से आई हूँ तो मैं सबसे पहले चेंज कर लूँ, तो चेंज करने के बाद मैं किचन में जाऊंगी और बनाना स्टार्ट करूंगी, मैं आपको दिखाऊंगी। तो वो चावल बहुत हेल्दी होता है, स्टिकी होता है और उससे ही हम लोग मतलब पीठा बनाते हैं, जो हमारे Assam का जो आ, सबसे पॉपुलर पीठा जो बनता है, नारियल पीठा, उसमें नारियल दे के बनाते हैं। तो वो पीठा उसी चावल से बनता है। तो वो चावल दो तीन प्रकार का होता है, एक काला भी होता है, एक लाल भी होता है, जिसे हम लोग ब्राउन ब्राउन राइस भी बोलते हैं, और एक जो होता है वाइट होता है। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। उसे हम लोग ना बन्नी चावल बोलते हैं उसे, Assam के लोकल लैंग्वेज में, आसामीज लैंग्वेज में उसे बन्नी चावल बोलते हैं, <laughs> या फिर बोरा चावल भी आप कह सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको, आप ब्लॉग पे कंटिन्यू रहिए।
दोस्तों ये देखिए, ये है बन्नी चावल, जिसे हम बोरा चावल भी बोलते हैं आसामीज़ में। और इसको आप मतलब मैं क्या बताऊँ, सुबह का नाश्ता इसका बड़ा मज़ेदार होता है। मैंने इसे दो घंटे पहले ही भिगो के रख लिए हैं, दो से तीन घंटे पहले इसे आपको भिगो के रखना होता है। और साथ में इंग्रेडिएंट्स आपको दूध चाहिए, ये स्किपेबल है, आप चाहे तो ले भी सकते हैं, चाहे तो नहीं भी ले सकते। उसके बाद चीनी चाहिए हमें, और इसमें चाहिए हमें रिफाइन ऑयल। इसके जगह आप चाहे तो घी भी यूज़ कर सकते हैं, बट घी हमारे घर अवेलेबल नहीं है, इस वजह से मैंने रिफाइन लिया। और यहाँ मैंने कुछ तेज पत्ते लिए हैं, मैंने सूखी नारियल ली है, इसके जगह आप कच्चे नारियल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आगे के प्रोसेस की ओर हम बढ़ते हैं। पहले तो हम गैस ऑन करने के बाद यहाँ पे कढ़ाई या पेन या कोई बड़ा हंडी जो भी आप बनाना चाहें, यहाँ पे दूध मैंने गर्म करके रख दिया है और यहाँ पे मैंने हंडी चढ़ा दी है। आप चाहे तो कोई बड़ी कढ़ाई या कोई पेन भी यूज़ कर सकते हैं बड़ा।
उसके बाद इसे गर्म होने तक हम छोड़ देते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने चावल वॉश करके भिगोने के बाद दो से तीन घंटे भिगोने के बाद वॉश करके मैंने रख लिए हैं। और यहाँ पे हमारी जो हंडी है गर्म हो चुकी है। अब हम यहाँ पे तेल डाल देंगे। रिफाइन ऑयल मैंने डाल दिया है और रिफाइन याद रखिए उतना ही डालें जिससे कि पूरा चावल आप भून लें, ना कम हो ना ज़्यादा हो। चावल के अनुसार आपको रिफाइन लेना है और उसे गर्म होने के लिए छोड़ देना है। जितने आपके घर में सदस्य है उतना चावल और उस हिसाब से उसको भूनने के अकॉर्डिंग हम तेल ले लेंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे तेल गर्म हो चुका है हमारा और अब हम इसमें तेज पत्ते छोड़ देते हैं। तेज पत्ते यहाँ पे हमारे छोड़ने के साथ साथ ही ब्राउन हो चुके हैं, कलर चेंज हो चुका है तेज पत्ता हमारा। और यहाँ पे दूध हमारा गर्म हो रहा है, ये देखिए तेज पत्ता कैसे काला हो गया है। और अब हम इसे चावल डाल देंगे। याद रखिए चावल में बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए क्योंकि स्टिकी चावल है तो इसे पानी नहीं होना चाहिए। फ्रेंड्स, चावल डालने के बाद यहाँ हमें एक से दो मिनट तक चावल को लगातार भूनते रहना है। गैस का फ्लेम आप याद रखिएगा, बिल्कुल हमें गैस का फ्लेम जो है लो रखना है और एक से डेढ़ मिनट या दो मिनट तक हमें इसे पकाना है। तब तक पकाना है जब तक इनमें गांठें ना, आपस में ये चिपक ना जाए, गांठें ना पड़ जाए और इसका कलर चेंज ना हो जाए। क्योंकि स्टिकी चावल है, जब ये आपस में चिपक जाएंगे चिंगम की तरह तब हम समझ जाएंगे कि ये पक्के रेडी हो चुका है। यहाँ पे देखिए मैंने गैस का फ्लेम एकदम लो रखा है। आपको भी वैसे ही गैस का फ्लेम लो रखते हुए इसे चलाते रहना है, पकाते रहना है, इसे छोड़ना नहीं है क्योंकि छोड़ेंगे आप तो ये एकदम नीचे को मतलब एकदम लग जाएगा, हमारी हांडी में एकदम चिपक जाएगा क्योंकि ये बहुत ही इसमें गम होता है, बहुत गम चिपकू टाइप होता है ये चावल, स्टिकी, एकदम स्टिकी होता है, नॉन स्टिकी बिल्कुल नहीं है इसे। तब तक पकाते रहना है। ये देखिए फ्रेंड्स, एक से दो डेढ़ मिनट भूनने के बाद ये देखिए ये आपस में कैसे चिपक रहा है, एकदम से गांठें आने शुरू हो गए हैं यहाँ पे। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए ये आपस में चिपक गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है, मीन्स ये भून के एकदम रेडी हो चुका है। देखिए देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, देखा ना आपने कैसे एकदम चिपक गया है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये भून चुका है। अब हम आगे क्या करेंगे, इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी का भी हमें ख्याल रखना है कि पानी एकदम से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, एकदम कम भी नहीं होना चाहिए, मीडियम पानी होना चाहिए जिससे कि हमारे चावल पक जाएं। जैसे हम चावल बनाते हैं उस तरीके से। और गांठों को हमें तोड़ लेना है, ये जिसमें गांठ पड़ गई है ना, चिपक गया है ना, उसे तोड़ लेना है हमें चावल को बिल्कुल अच्छी तरीके से। ऐसे ही करछी की मदद से हमें तोड़ लेना है, जैसे मैं तोड़ रही हूँ, देख रहे हैं आप।
हाँ बिल्कुल इस तरीके से आपको तोड़ लेना है। बिल्कुल, इसके बाद हमें क्या करना है मतलब पानी इतना होना चाहिए कि चावल से थोड़ा ऊपर जाए पानी। चावल के ऊपर पानी रहेगा, इससे ना ज़्यादा, इससे ना कम, एकदम। वैसे ही पानी होना चाहिए। और गांठों को अच्छी तरीके से मैं तोड़ रही हूँ, यहाँ पे आप देख रहे होंगे। इसके बाद हम इसे चीनी इसके ऊपर ही डालेंगे। तो चीनी आप अपने अकॉर्डिंग डालिए जितना आप मीठा खाते हैं, क्योंकि ये मीठा भात है तो मैं चीनी इसमें थोड़ा सा ज़्यादा ही रख रही हूँ। और चीनी को एकदम ऊपर से ऐसे ही हमें डाल देना है अपने स्वाद अनुसार। बाबा सर्दी जान ले लेगी। हाँ बिल्कुल इस तरीके से चीनी को हमें, ये देखिए मैं जैसे डाल रही हूँ वैसे ही आपको डाल लेना है। और इसे हमें चलाना बिल्कुल नहीं है, इसके ऊपर ही गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम रखेंगे, थोड़ा सा मीडियम रखेंगे एकदम, और उसके बाद हम इसे अच्छे से ढक देंगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ हम क्या करेंगे, सूखा हुआ नारियल जो मैंने आपको दिखाया था, इसके जगह आप कच्चा नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं यहाँ पे ग्रेट कर लेती हूँ। नारियल जो है ऑप्शनल है, आप चाहें तो ले भी सकते हैं, ना चाहें तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट नारियल मुझे पसंद है इसलिए मैं यहाँ पे ग्रेट कर रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे नारियल मेरा ग्रेट होके रेडी हो चुका है। अब मैं क्या करूँगी, एक मिनट बाद मैं क्या करूँगी, नारियल को ग्रेट किए हुए नारियल को भी मैं इसके ऊपर, जैसे मैंने चीनी को डाला था वैसे ही मैं इसे डाल के छोड़ दूँगी। बहुत टेस्टी होता है गाइस, सुबह का नाश्ता या शाम का नाश्ता आप बनाइए इसको और खाइए, यकीन मानिए आप तीन से चार घंटे के लिए आपकी छुट्टी हो जाएगी, आपको दोबारा कुछ खाने को मन भी नहीं करेगा और बहुत ही टेस्टी भी होता है ये। सो फ्रेंड्स, नारियल डाल के ढकने के बाद उसके दो तीन मिनट बाद मैंने फिर से निकाल के देखा तो ये देखिए दो से तीन मिनट बाद ये एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुका है। और उसके बाद मैं गैस को ऑफ कर दूंगी, पक के रेडी हो चुका है ये हमारा। और उसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, अच्छे से चला लूँगी मैं, क्योंकि ये देखिए कैसे चिपक गया है। अब मैं इसे परोस रही हूँ सबके लिए, मैं ये रेडी हो चुका है हमारा बनके। अब मैं इसे परोस रही हूँ और परोस के फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ दिखाऊंगी। ये देखिए सबके लिए मैं प्लेट में निकाल रही हूँ, आपस में ये चिपक जाता है यार। ये देखिए, और आप ना इसमें दूध, जिसको आपको पसंद है ऊपर से दूध डालिए। दूध अगर आपको पसंद है तो आप ऊपर से दूध डालिए। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, दूध के साथ बहुत मज़ा आता है इसे खाने में। पर मेरे भाई को दूध मनाही है, मेडिसिन ले रहा है, इस वजह से मैं उसके प्लेट में दूध नहीं डालूंगी, बाकियों के प्लेट में मैं दूध डाल रही हूँ। और आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, बट मजबूरी है, भाई को मैं नहीं दे सकती, वो दवाई चल रहा है, उसको दूध मना है, तो भाई की प्लेट में मैंने नहीं डाला है।
तो ये देखिए बन के रेडी हो चुका है हमारा मीठा भात। और चलिए सबको देते हैं और पूछते हैं कि कैसा लगा हुआ है।
फ्रेंड्स ये देखिए, ये भुक्कड़ लोग खाने बैठ गए हैं। यहाँ पे टीवी टीवी का मज़ा ले लेके खा रहे हैं। यहाँ पे बाबा को भी दे दिया खाने के लिए। और ये मेरी प्लेट है। अभी पूछते हैं भाई लोग से, माँ लोग से। कैसन लगा रे? मम्मी कैसन लगा मुँह से बोल रहे हैं।
अच्छा है।
अच्छा बा यहाँ पे हमारे बाबा खा रहे हैं। तो कह रहे हैं कि अच्छा हुआ है तो आई थिंक अच्छा ही हुआ होगा। मैंने पहली बार बनाया है। ये रेसिपी मेरे भाई और बहन की है। <laughs> हाँ ये रेसिपी एक्चुअली मेरी बड़ी बहन की है, उषा दी की।
ठीक है।
उससे मैं, उससे ये रेसिपी मेरे भाई ने सीखी थी
यानी कि मैंने।
और भाई से मैं, मैंने सीखा है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा सब लोग खा ही रहे हैं तो चलिए मैं भी चलती हूँ खाने के लिए। और ये रेसिपी आपको कैसे लगी, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, वीडियो अच्छी लगी हो, रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बेल आइकन प्रेस करते जाइए, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। फ्रेंड्स ये रेसिपी क्या है ना, ज़्यादातर ये लोग गांव के एरिया में ज़्यादा खाते हैं और इसे नाश्ते के तौर पे खूब पसंद किया जाता है, क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी होता है, इसीलिए। तो फ्रेंड्स चलिए अब मैं भी खा लेती हूँ, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी, बाय बाय।